Hello friends, welcome to my YouTube channel Vaidya Shri Arun Guruji. आज मैं आपको पेट दर्द, पेट में होने वाले दर्द जैसे पेट में गैस होने पर, अपच होने पर या बदहजमी, एसिडिटी कुछ भी होने पर पेट में अचानक दर्द हो जाता है, इस दर्द से राहत प्राप्ति के लिए रामबाण नुस्खा बता रहा हूँ। इस नुस्खा का प्रयोग आप एक दो बार करने से आपके पेट में गैस, अपच, बदहजमी, खट्टी डकार, जो भी आपकी समस्या है पेट से संबंधित सभी समस्याओं का रामबाण इलाज मैं बता रहा हूं। और पेट का दर्द फौरन तुरंत आपको कल्पना से अप्रत्याशित रूप से आपको लाभ होगा। इसके लिए दो सामग्री की आवश्यकता होगी। पहला धनिया, जो आप हर घर में ये मसाले में प्रयोग किया जाता है, ये धनिया, और दूसरा जो है वो है मिश्री। दो सामग्रियों की आवश्यकता होती है इस पेट दर्द के रामबाण नुस्खा बनाने के लिए। ये धनिया और ये मिश्री, इन दोनों को आपको आपस में कूट पीस करके घर में रखें। बच्चों को, बूढ़ों को, किसी को भी आपको यदि पेट दर्द की समस्या है, पेट में बदहजमी है, पेट में गैस है, अपच है, खट्टी डकार है, तो इसका आपको हल्का गर्म पानी के साथ आपको गर्म पानी के साथ इसका सेवन करना है। ये मैं पहले से पीस करके चूर्ण बना करके रखा हूँ। धनिया और ये मिश्री को बराबर मात्रा में आपको ले लेना है। धनिया और यदि आप कॉपी पेन में लिखना चाहेंगे तो लिख सकते हैं। धनिया और मिश्री को बराबर मात्रा में पीस करके इस तरह से आप चूर्ण बना लें और हल्का गर्म पानी आधा गिलास ऐसे ले करके और इसमें डाल करके या तो आप मुंह में एक चम्मच चूर्ण ले लें और हल्का ऊपर से गरम गरम पानी पी लें। आपको देखेंगे बदहजमी, गैस, खट्टी डकार, कोई भी पेट से संबंधित समस्या, पाचन से संबंधित समस्या है, तुरंत आपको लाभ मिलेगा। इसका उपयोग आप सुबह, दोपहर, शाम तीन टाइम भी कर सकते हैं। और पेट दर्द यदि अचानक में हो गया है तो ये रामबाण उपयोग है। इसका उपयोग करने के पश्चात कितना भी कैसा भी पेट दर्द हो तुरंत समाप्त हो जाएगा। बस एक चम्मच आपको इस चूर्ण का लेना है और ऊपर से आ, हल्का गर्म पानी जितना आप सह सकें पीना है आपको, या तो इसी पानी में चूर्ण डाल करके आप पी सकते हैं। इन दो सामग्रियों का उपयोग करके आप देखें, आप घर में पहले से बना करके इस तरह से चूर्ण रखें। जिस किसी को बदहजमी, पेट में खट्टी डकारें, गैस आदि हो रहा है, आप इसका उपयोग कर सकते हैं।
यदि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये विशेष निवेदन है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन घंटी को दबा दें, जिससे मेरा वीडियो आपको सबसे पहले मिलता रहे। यदि आपके घर में किसी भी प्रकार का कोई जटिल या असाध्य रोग किसी भी सदस्य को हो गया है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, उस रोग से संबंधित मैं वीडियो जरूर बनाऊंगा जिसका लाभ आप निःशुल्क रूप से ले सकेंगे। एक विशेष निवेदन, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आप खुश रहें, स्वस्थ रहें, इसी कामना के साथ आपसे अलविदा। जय हिंद, जय भारत।